यूं तो dogs और ह्यूमंस की दोस्ती सदियों पुरानी है। हजारों सालों से ह्यूमंस के ये फ्लफी फ्रेंड्स अपने क्यूट बिहेवियर और वफादारी से हमारे दिल पे राज कर रहे हैं। और हाँ, वफादारी भी ऐसी कि मालिक की हिफाजत के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर दे। तो वही क्यूटनेस इतनी कि किसी का भी दिल इनके साथ खेलने के लिए मचल उठे। हालांकि उनकी ये मौज मस्ती हमें भी बेहद पसंद है, लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपके लिए इन dogs की क्यूट हरकतों को लेकर नहीं आए हैं, बल्कि हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ऐसे dogs जो दिखने में बिल्कुल किसी भेड़िए की तरह लगते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही कुत्तों की नस्ल से मिलवाने वाले हैं जिन्हें देखकर आप खुद कह उठेंगे कि बाप रे बाप, कुत्ता है या भेड़िया। Relation between wolves and dogs. माना जाता है कि dogs भेड़ियों से ही विकसित हुए हैं और इंसानों और dogs की ये दोस्ती भी सदियों पुरानी है। जिस दौर में इंसानों का विकास हो रहा था, तब उन्होंने शिकार में मदद पाने की उम्मीद में wolves को पालतू बनाना शुरू किया। wolves की शिकार करने की काबिलियत उस दौर के आदि मानवों के बड़े काम आती थी। wolves में भी धीरे धीरे विकास होने लगा और वो आज के कुत्तों की शक्ल अख्तियार करने लगे। यही वजह है कि आज भी कुछ ऐसी dog breeds है जो कुछ कुछ भेड़ियों की तरह दिखाई देती है। वहीं कुछ ब्रीड्स को हाइब्रिड करके बनाया गया है। आइए इनके बारे में जानते हैं। Northern Inuit dog. ऐसा माना जाता है कि इस नस्ल के कुत्तों की उत्पत्ति साल 1980 के दशक में ब्रिटेन से हुई थी। दिखने में ये बिल्कुल किसी wolf की तरह दिखाई देते हैं। ये स्वभाव से अपने मालिक के प्रति बहुत ही वफादार होते हैं और इसके साथ ही ये काफी मिलनसार नेचर के भी होते हैं। इनकी सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि ये बहुत ही ज्यादा समझदार होते हैं। हाँ, मगर आकार के मामले में थोड़े बड़े होते हैं। बात करें इनकी साइज और वजन की, तो एक मेल नदर्न इनुइट डॉग लगभग 23 से 35 इंच तक होता है, जबकि इसका वजन करीब 35 से 49 किलोग्राम्स के बीच हो सकता है। तो वही एक फीमेल नदर्न इनुइट डॉग की ऊंचाई लगभग 23 से 28 इंच तक होती है, जबकि इसका वजन करीब 24 से 48 किलोग्राम के आसपास होता है। नदर्न इनुइट डॉग को वैसे तो पालतू डॉग के रूप में पाला जा सकता है, लेकिन छोटे बच्चों के साथ इनकी कुछ खास नहीं जमती। यही कारण है कि ये बिना बच्चों या बड़े बच्चों वाले परिवारों के लिए सबसे परफेक्ट होते हैं। इतना ही नहीं, नए नए डॉग लवर्स के लिए ये बिल्कुल भी सूटेबल नहीं होते हैं। हालांकि ये dogs हद से ज्यादा वफादार और प्यार करने वाले होते हैं, लेकिन इसके बावजूद इन्हें बड़े पैमाने पर ट्रेनिंग देने की जरूरत पड़ती है। आमतौर पर इन्हें हर समय किसी न किसी के साथ की जरूरत महसूस होती है। यही वजह है कि अपने घरों में इन्हें अकेला छोड़ना काफी खतरनाक साबित हो सकता है। Saarloos wolf dog.
सार्लोस wolf dog नामक कुत्ते की इस नस्ल को डच ब्रीडर लीनडर्ट सार्लूस ने साल 1935 में क्रॉस ब्रीडिंग से तैयार किया था। लेकिन इसका जो रिजल्ट आया वो उम्मीद के हिसाब से नहीं था, क्योंकि इस नस्ल में ज्यादातर गुण किसी भेड़िए वाले ही थे जो एक काम करने वाले कुत्ते के हिसाब से परफेक्ट नहीं थे। हालांकि आमतौर पर स्वभाव से आक्रामक तो नहीं होते, लेकिन इसके बावजूद भी छोटे बच्चों के साथ इनकी पटरी नहीं बैठती है। ज्यादातर गुण भेड़िए वाले होने की वजह से इन्हें अपना पालतू बनाने के लिए बेहतर ट्रेनिंग देने की जरूरत होती है। आमतौर पर ये अपने मालिक के प्रति बहुत ही सॉफ्ट होने के साथ साथ काफी ज्यादा वफादार होते हैं। इतना ही नहीं, ये काफी शर्मीले स्वभाव के होते हैं, जिसकी वजह से ये ज्यादातर अकेले रहना पसंद करते हैं। साथ ही अपने शर्मीले स्वभाव की वजह से दूसरे कुत्तों के साथ ये कम ही घुल मिल पाते हैं। अगर बात करें इनके आकार और वजन की, तो एक मेल सार्लूस wolf dog की हाइट 25 से 30 इंच तक होती है, जबकि इनका वजन लगभग 31 से 40 किलोग्राम्स के आसपास होता है। तो वही एक फीमेल सार्लूस wolf dog की हाइट करीब 23 से 28 इंच के बीच होती है, जबकि इनका वजन लगभग 30 से 35 किलोग्राम्स तक होता है। Alaskan noble companion dog. Dogs की इस नस्ल को siberian husky, जर्मन शेफर्ड और अलास्कन मैलाम्यूट के क्रॉस ब्रीडिंग से तैयार किया गया है। अलास्कन नोबल कंपेनियन की अपने मालिक के प्रति वफादारी काबिले तारीफ होती है। इसके साथ ही ये काफी एक्टिव भी होते हैं, जो खुली जगह में घूमना बेहद पसंद करते हैं। आकार में बड़े इन dogs की हाइट लगभग 26 से 33 इंच तक होती है, जबकि इनका वजन करीब 27 से 49 किलोग्राम के बीच होता है। इनका बच्चों के प्रति कोई खास लगाव देखने को नहीं मिलता। इसके साथ ही अजनबियों के लिए ये बहुत ही आक्रामक होते हैं। यही कारण है कि इन्हें बहुत अच्छी तरह से ट्रेनिंग की जरूरत पड़ती है। स्वीडिश वालहंड। स्वीडिश वालहंड नामक इन dogs को आमतौर पर स्वीडिश काउ डॉग के नाम से भी जाना जाता है। इसका मुख्य कारण यह है कि इस नस्ल को गायों को चराने के लिए विकसित किया गया था। ये एक बहुत ही दुर्लभ नस्ल है, जिनके बारे में ऐसा माना जाता है कि इनकी उत्पत्ति हजारों साल पहले हुई थी। ये dogs बहुत ही ज्यादा मिलनसार होने के साथ साथ चंचल स्वभाव के होते हैं। इसके साथ ही ये काफी तेज दिमाग के लिए भी जाने जाते हैं। यही कारण है कि dogs की इस नस्ल को लोग बड़े पैमाने पर अपना पालतू जानवर बनाना पसंद करते हैं। अगर बात की जाए इनके साइज की, तो एक मेल स्वीडिश वालहंड डॉग की लंबाई लगभग 9 से 13 इंच तक होती है, जबकि इनका वजन करीब 11 से 15 किलोग्राम्स तक होता है। तो वही एक फीमेल स्वीडिश वालहंड डॉग की हाइट लगभग 8 से 12 इंच के आसपास होती है, जबकि इनका वजन 10 से 14 किलोग्राम्स के बीच होता है। अटोनिगन डॉग। अटोनिगन नाम की डॉग की यह नस्ल 1980 के दशक में यूनाइटेड किंगडम्स में पेश की गई एक क्रॉस ब्रीड नस्ल है, जिसे मैलाम्यूट, siberian husky और जर्मन शेफर्ड के मिश्रण से बनाया गया है। इन्हें एक काम करने वाले dogs के रूप में जाना जाता है, जिसकी वजह से लोग इस नस्ल को पालना पसंद करते हैं। ये बहुत ही ज्यादा वफादार, प्यार करने वाले और चंचल स्वभाव के होते हैं, लेकिन इन्हें अकेला छोड़ना काफी खतरनाक साबित हो सकता है। हालांकि ये अपने मालिक के प्रति बहुत ही संवेदनशील होते हैं, जिसकी वजह से इन्हें ट्रेन करना बेहद आसान होता है।
आमतौर पर यूटोनिगन डॉग की हाइट 23 से 28 इंच के बीच होती है, जबकि इनका वजन 29 से 40 किलोग्राम्स के आसपास होता है। Alaskan Malamute dog. Alaskan Malamute dog नामक ये डॉग ब्रीड की साइज इन्हें दिखने में भेड़िए से बिल्कुल अलग बनाती है। इनकी उत्पत्ति मूल रूप से साइबेरिया या अलास्का में सामान ढोने के लिए आर्कटिक स्लेज कुत्तों के रूप में हुई थी। आज भी ये काम करने वाले कुत्तों के रूप में जाने जाते हैं, जिसकी वजह से ये एक बेहतर पालतू डॉग साबित हो सकते हैं। लेकिन स्वभाव से बहुत ही जिद्दी नेचर के होने के कारण इन्हें प्रशिक्षित करना बेहद ही चुनौती वाला काम होता है। यही कारण है कि इन्हें पूरी तरह से ट्रेन करने के लिए एक एक्सपर्ट ट्रेनर की जरूरत होती है। लगभग 21 से 25 इंच तक हाइट और करीब 34 से 45 किलोग्राम्स तक के वजन वाले ये dogs बहुत ही स्ट्रॉन्ग और दिमाग से काफी तेज होते हैं। ये लोगों के प्रति बहुत ही मिलनसार होते हैं और ये खुली जगहों में रहना और घूमना अधिक पसंद करते हैं। Brown Siberian husky dog. Brown Siberian husky dog के इतिहास के बारे में ज्यादा जानकारी तो मौजूद नहीं है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि ये एक बहुत ही प्राचीन नस्ल है और साइबेरिया में उत्पन्न हुई थी। फिर इन्हें 1900 के दशक में आर्कटिक टुंड्रा में भार खींचने में मदद करने के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा। ये आमतौर पर उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं, जहां ये अपनी खूबसूरती के लिए मशहूर है। लगभग 15 से 27 किलोग्राम तक के वजन और करीब 20 से 24 इंच तक लंबे ये dogs वैसे तो स्वभाव में काफी मिलनसार और सामाजिक होते हैं, लेकिन ये बहुत ही ज्यादा जिद्दी भी होते हैं, जिसकी वजह से इन्हें अकेला छोड़ना काफी खतरनाक साबित हो सकता है। इनके जिद्दी स्वभाव के कारण इन्हें ट्रेन करने और संभालने के लिए एक बेहद ही काबिल हैंडलर की जरूरत होती है। Czechoslovakian wolf dog. Czechoslovakian wolf dog नामक कुत्तों की ये नस्ल दिखने में बिल्कुल किसी भेड़िए की तरह दिखाई देती है। मूल रूप से 1980 के दशक में चेकोस्लोवाकिया में इन्हें क्रॉस ब्रीडिंग से बनाया गया था। चेकोस्लोवाकियन wolf dog अब कई काम के लिए उपयोग किए जाते हैं। स्वभाव में बहुत ही वफादार और निडर होने के साथ साथ ये काफी चंचल होते हैं। इसके साथ ही छोटे बच्चों के साथ इनकी अच्छी बनती है। ये कुत्ते बड़े और खुली जगहों के लिए सबसे अच्छे माने जाते हैं, जहां ये रहना और घूमना काफी पसंद करते हैं। ऐसे में ये dogs एक बेहतर पालतू जानवर साबित हो सकते हैं, लेकिन अजनबियों के साथ ये काफी आक्रामक हो जाते हैं, जिसकी वजह से इन्हें उच्च स्तर की ट्रेनिंग की जरूरत होती है। हालांकि साल 2008 तक इन कुत्तों को यूनाइटेड किंगडम में खतरनाक जंगली जानवर के रूप में जाना जाता था, जिसकी वजह से कुछ राज्यों या देशों में इन्हें पालने पर कानूनी रूप से पाबंदी थी। Shikoku dog. Shikoku dog मूल रूप से एक जापानीज नस्ल है। ये दिखने में बिल्कुल किसी भेड़िए की तरह ही दिखाई देते हैं। शिकोकू डॉग को कुख्यात शिबा इनु और अकीता इनु डॉग का चचेरा भाई माना जाता है, क्योंकि शिकोकू के अंदर भी इन दोनों की तरह ही कई समानताएं पाई जाती है। लगभग 18 से 21 इंच तक हाइट और करीब 23 किलोग्राम तक के वजन वाले ये dogs बहुत ही एंथुसियास्टिक और मिलनसार होते हैं। इसके साथ ही अपने मालिक के प्रति बहुत ही वफादार होते हैं, जो निश्चित रूप से आपके परिवार के लिए एक अच्छे पालतू जानवर साबित हो सकते हैं।
इन dogs को काम करने वाले कुत्तों के रूप में जाना जाता है, जिनका उपयोग पहले सुअर के शिकार के लिए किया जाता था। ये खास गुण आज भी इनके अंदर देखने को मिलता है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस की जानकारी आप तक तुरंत पहुंच सके।